पता नहीं क्यों, ये हम सब बता चुके हैं, पर आज क्यों पवित्र आत्मा रिपीट कर रहे हैं नहीं मालूम। हमें मालूम ही नहीं है कि अभिषेक क्या बात के लिए, हाथ पैर हिलाने के लिए नहीं, हाथ रख दिए तो गिर पड़े उसके लिए नहीं, कुछ करंट जैसा झटका लगा अग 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 कर दिए इससे कुछ नहीं होगा। पर्पसफुली, बिल्कुल सही तरीके से हमको इस अभिषेक को किस रीति से, क्या बात के लिए अभिषेक चाहिए, वो बात प्रभु रिवील कर रहे हैं। कई लोग आते हैं, गिर पड़ कर जाते हैं, पांच मिनट आधे घंटे हिलते डुलते रहते हैं, आंसू निकल जाते हैं, परंतु जीवन में ऐसा कोई बदलाव नजर नहीं आता, क्योंकि हमने उस अभिषेक को बदलाव के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया। मैं यदि हाथ भी रख दूं तो तुम्हारी तमाकू नहीं न जाएगी, जब तक कि आप निर्णय नहीं लीजिएगा। यदि मैं हाथ भी रख दूं आपके लिए तो यह मान लेना नहीं चाहिए कि आज के बाद दारू की बोतल गई। यदि मैं हाथ भी रख दूं और अभिषेक भी आ जाए और तुम हिल डुल जाओ, गिर पड़ो, करंट का झटका मारे, उसके बावजूद भी यह नहीं कहा जा सकता है कि आपको बुरा देखने की आदत खत्म हो जाएगी, नंगा देखने की आदत खत्म हो जाएगी, बुरा सुनने की आदत खत्म हो जाएगी, बुरा बोलने की आदत खत्म हो जाएगी। मेरे हाथ रखने से कोई जादू तो है नहीं कि खुल जा सिम सिम, और प्रभु भी अपना हाथ तुम्हारे ऊपर रख दे तो कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि उसको हमने लिया तो था और कचरे की पेटी में डाल दिया। उसको जिस बात के लिए दिया था उस बात के लिए तो हमने इस्तेमाल नहीं किया ना। And that is the reason. तुम पहनते हो, गरमाते नहीं। तुम खाते हो, पेट भरता नहीं। तुम कमाते हो, छेद वाली थैली में डालते हो और नीचे से गिर जाता है। कितने सालों से प्रभु तुम्हें अभिषेक दे रहा है, अभी और क्या करिएगा? कल का अभिषेक कहां गया? हमें केरल के अंदर बुलाया गया और वहां एक बहुत बड़ा पोस्टर लगा हुआ था, और जो पोस्टर लगा था वो परमेश्वर की ओर से प्रकाश था। एक सुराही है, बीच में से क्रैक हो गई और उसमें से सुनहला कलर का तेल गिर रहा है और वो सुराही तिरछी पड़ी हुई है और उसमें से सुनहले कलर का तेल जमीन में बह रहा है। फिर एक कुम्हार है, उसका चक्का है और वो उंगलियां मट्टी का पात्र बना रही हैं।
और सारे लोग कह रहे हैं, हे प्रभु, हमें एक नया पात्र बना दे, नया पात्र बना दे। सब लोग पुरानी बातों को भूलकर नया बनना चाहते हैं। We need the new anointing, नया अभिषेक चाहिए। प्रभु ने हमें बिल्कुल नए दर्शन की ओर ले गया। तुमको नया क्यों चाहिए? मैं नया देने में देरी नहीं करूँगा, परंतु तुमको मालूम है मैंने नया देना चाहिए, तो इससे पहले कि मैं तुम्हें नया दूँ, जाग रहे हैं आप? इससे पहले कि मैं तुम्हें नया दूँ, मैं तुमसे हिसाब मांगना चाहता हूँ, पुराना गया कहाँ? यदि तुम मुझे आज पुराने का हिसाब दीजिएगा तब मैं तुमको नया दूँगा। तो पुराने का जो हिसाब देगा उसी को नया मिलेगा। जिसने पुराने का हिसाब नहीं दिया उसको नया नहीं मिलेगा। तो प्रभु ये बताना चाहते हैं कि यदि तुम पुराने का हिसाब नहीं दे रहे हो तो तुम ये जान नहीं पा रहे हो कि तुम्हारा पुराना गया कहाँ। और यदि तुम पुराना गया कहाँ ये जानो कि सुराही आपकी टूटी है, पात्र आपका टूटा है, जब तक ये जानकारी तुम्हें नहीं दूँगा तब तक यदि मैं तुम्हें नया पात्र बना के दे भी दूँ और नया तेल दे भी दूँ तो ये पात्र से डाला हुआ तेल फिर लीकेज हो जाएगा। इसलिए मैं तुम्हारा ध्यान नया पाने के बजाय पुराना गया कहाँ, किस कारण से गया, उस कारण की रिपेयरिंग चाहता हूँ। यदि मैं तुम्हारी टूटी सुराही में नया दे भी दूँ तो कल फिर लीकेज हो जाएगा। इसलिए अब मैं बार बार दे करके अपने अच्छे तेल को लीकेज के द्वारा जमीन में नहीं बहाना चाहता। I am not going to pour my anointing in unclean vessel. Otherwise you will spoil my anointing. मैं केवल सेटिस्फैक्शन के लिए तुम्हारे शरीर को हिला के चले जाऊँगा, परंतु तुम्हारे हाथ कुछ नहीं लगेगा, क्योंकि तुमने अपने पात्र की सफाई नहीं की, तुमने उस टूटे बर्तन की रिपेयरिंग नहीं की। नया बनाइएगा फिर लुढ़का दीजिएगा, फिर तेल गिर जाएगा, फिर मैं नया बनाऊँगा, फिर तुम तुम्हारे वो अंदर में तेल डालूँगा, उसके बाद में फिर तुम उसको लुढ़का के तोड़ दीजिएगा। सालों साल से मैं पात्र को नया बना के नया तेल देता हूँ और तुम हफ्ता पंद्रह दिन में उसको लुढ़का करके उसको फिर से क्रैक कर देते हो। और ऐसा करके मैं पात्र बनाते जाता हूँ और तेल देते जाता हूँ, तुम लात से ठुकराते हो, पात्र टूट जाता है और तेल गिर जाता है। अब मैं तुमको तेल नहीं दूँगा।
क्योंकि तुमने बार बार पात्रों को तोड़ने की आदत बनी पड़ी है। इसलिए जब तक मैं पात्रों को तोड़ने वाली आदत को तुम्हारे जीवन से नहीं निकाल दूँगा, तब तक मैं तेल नहीं दूँगा। और यदि आज पात्र बनाने के लिए तेल का सदुपयोग किया जाए कि हे प्रभु, आज मुझे अभिषेक चाहिए कि मेरी बेलगामी जबानें जो कटु शब्द बोलती है, जिससे समाज में स्वाद बिगड़ जाता है, मैं ऐसी बातें सुनता हूँ जो मेरे कान में मेरी शांति छीन लेती हैं। मैं ऐसी चाल चलता हूँ जिससे लोग मुझ पर उंगली उठाते हैं। मैं उस भरमाने वाली अभिलाषा को उतार देना चाहता हूँ। तब मेरा पात्र, ये जो नई मशीन है, वह अपने आप में गलत नहीं है। आप अपने आप में गलत नहीं है। प्रभु का अनुग्रह अपने आप में गलत नहीं है। सब कुछ अपने आप में बिल्कुल ठीक है, परंतु कुछ गंदगी पात्र में लगी हुई है और अभिषेक उस पात्र की गंदगी को निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाए, हाथ पैर हिलाने के लिए नहीं। तब जाकर मेरा अभिषेक तुम्हारी ज़िंदगी का रूपांतर करेगा। देखिए, प्रभु को अब रुचि नहीं रह गई है कि आपके द्वारा चमत्कार करे। God is not happy to prove, to pour the anointing which releaseth the power and the demonstration of the Holy Spirit. क्योंकि वह कितने वर्षों से चमत्कार कर करके अब थक गया है, वो नहीं करना चाहता है। क्योंकि मेरी आने की बेरा में चमत्कार के द्वारा तुम ऊपर नहीं जाइएगा। मेरी आने की बेरा में तुमको पात्र को अंदर से शुद्ध करना होगा। और आज का अभिषेक शायद इसीलिए प्रभु झोली फैलाए कह रहा है, हाथ पैर हिलाने वाले अभिषेक को देख के मैं बहुत थक गया हूँ। मैं तुम्हारे अंदर एक ऐसे निश्चय को पैदा करना चाहता हूँ कि तुम आज के बाद बुरा मानना बंद करें, चिड़चिड़ाना बंद करें, गुस्सा होना बंद करें, दोष लगाना बंद करें, नुक्ताचीनी बंद करें। इस काम को पूरा करने के लिए मैं अभिषेक दूँगा जिससे कि तुम्हारी बुराइयाँ अपने दिमाग के अंदर में, आप जरा ध्यान से सुनिए, कई जगह आपके घर से फोन आएगा, बेटा ऐसा है, इसको सुनते बराबर हमारे दिमाग उस बात पर चिंतन करने लगते हैं। ये जो मेमना होता है ना, सफेद रहता है, भेड़ का बच्चा, और वो चलते चलते किसी कीचड़ में गिर जाए इसके बाद में वह बड़ी मुश्किल से कीचड़ से निकलता है और अपने पैर को यूँ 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 झटकारना शुरू करता है और अपने जीभ से सारे बालों को चाटना शुरू करता है। और उसकी जीभ केवल ऊपर नहीं, ज़मीन के अंदर तक की मतलब जहाँ से बाल उग रहे हैं, वो चमड़े तक वो चाट लेता है। और चाट करके पता नहीं क्या करता है, नहीं मालूम, परंतु अपने बदन के अंदर गंदगी नहीं रहने देता। हमारे यहाँ डक्स हैं। जब गर्मियों में पानी नहीं रहता है तो नाली का पानी जहाँ बहते रहता है, वहाँ जाती है और गंदे पानी में फिचिक फिचिक करके नहाती हैं। और जब वो पानी से निकलती हैं तो वहाँ का कीचड़ उनके बदन पर लगा रहता है। और वे उसके बाद एक सूखे स्थान पर जाती हैं और अपने चोंच से वन बाय वन करके जैसे हम कंघी करते हैं, वैसे एक एक पंखे को जो बिगड़ गया है उसको ठीक करती हैं। और जो मट्टी नाली के पानी में नहाने के वक्त उनके बदन पर आ गई हैं, उसको वह निकाल के फिर से सफ़ेद हो जाती हैं। They have the sense कि उनकी सफेदी को बरकरार रखने के लिए खुदा ने उनको बुद्धि दी है कि वे अपनी चोंच को कंघी बना करके बिगड़े पंखों को ठीक करती हैं और उसमें लगी मट्टी को झाड़ देती हैं और वे फिर से गंदी होकर के तो नहा के निकलती हैं और कुछ देर के बाद में वह अपने आप को पूर्ण रीति से सफ़ेद कर लेती हैं कि हमारे पास बदक के दिमाग से ज़्यादा बड़ा दिमाग नहीं है क्या? क्या हम उनसे भी गए बीते हैं? क्या वो जानवर मेमना, ये कुत्ता, उसको नहलाइए, जैसे ही नहलाइए उसको जैसे ही पता चलता है कि मेरे बदन में पानी आ गया है तो वह ज़ोर से शरीर को यूँ यूँ हिलाता है और अपने बदन को झाड़ देता है। हैं? और उस जानवर को यदि कोई चोट लग जाए तो उसको मालूम है मेरे शरीर में चोट लगी है, और वह अपनी चोट को अपनी जीभ से चाटना शुरू करता है और उसकी जीभ से कुछ ऐसे एंजाइम्स निकलते हैं जो एंटीबायोटिक का काम करते हैं। शायद हो सकता है उसके कीड़े उसकी मुँह के अंदर चले जाएँ, इन्फेक्शन, परंतु वो चाटना बंद नहीं कर देता। प्रतिदिन हर पाँच मिनट में वह अपने घाव को चाट चाट के उसको खुद से, उस वुंड को, उस घाव को स्वस्थ बना लेता है। नहीं तो कहां से एंटीबायोटिक लाएगा? कुत्ता का हॉस्पिटल खुद को जाने के लिए नहीं ना है। अब मालिक ले जाए तब एक बात अलग है। ये सारे जानवर अपना खुद अपना ट्रीटमेंट करते हैं कि हम उससे भी नीचे हैं, अपना ट्रीटमेंट नहीं कर सकते क्रोध का, विरोध का, डाह का, जलन का। क्या हम इन पशुओं से भी गए बीते हैं जो अपराध करते रहे, अपराध करते रहे, अपनी आदतों पर आदत और आदतों पर आदत बिगाड़ते रहे और जिसने दुनिया बनाई है उसका अपमान करते रहे। अरे हमसे तो भले ये जंगल के पशु लोग हैं जो अपने घाव का ट्रीटमेंट खूब कर लेते हैं, हमें तो एक सहायक मिला है हमारी आदतों को ट्रीटमेंट देने के लिए, हमारे हमारे क्रोध को, हमारे विरोध को, हमारे जलन को, हमारी शिकायत को बुरा मानने की किसी बात का एक बार दिमाग में आ जाए तो हम नकारात्मक बात पर इतना चिंतन करते हैं और वही बात प्रभु बोलता है तो हम एक मिनट में हाँ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया और दूसरे मिनट में उसको भूल जाते हैं। बुरी बात का कितना असर आपके दिमाग में। अच्छी बात को आपने ऐसे ही झड़ा दिया जैसे कुत्ते ने बदन हिला के गिरा दिया तो पानी को। इस बात के कारण प्रभु का आत्मा आज रोता नजर आ रहा है। The Holy Spirit is very sad. उन सारे लोगों से दुखी है जो पवित्र आत्मा पा बैठे हैं, उद्धार पा बैठे हैं, धर्मी होने का दावा करते, परंतु उनकी हरकतें आज भी पवित्र आत्मा को चोट पहुंचा रही हैं। And he is so sad. जी हां, हम एक दर्शन बता के फिर प्रार्थना करने में चले जाएंगे। जब हम बहुत पहले अन्य जातियों के बीच में सेवा शुरू किए, हम अविवाहित थे और गांव-गांव जाकर के ट्रैक्स बांटा करते थे और कहते थे, प्रभु यीशु मसीह तुम्हें शांति देता है, तुम्हें छुटकारा देता है। तब जहां हम संगति रखते थे वहां के एक भाई थे जो हर समय शराब पिया करते थे और वे उन गंधे लोगों के साथ ही जाके शराब पिया करते थे और उनके साथ कई बार गाली गलौच भी हो जाती थी, इसलिए उनका नाम गंधे लोगों के साथ था। जब हम उन्हीं लोगों को सुसमाचार सुनाने गए तो उन्होंने हमसे एक बात की, तुम्हारा यीशु मसीह यदि छुटकारा दिलाता है तो तुम्हारे यीशु मसीह की भक्ति करने वालों का छुटकारा पहले करा लीजिएगा, फिर हमारे पास आइए। वो देखो सामने वाला दारू पीता है जहां तुम प्रार्थना करने जाते हो, पहले उनकी दारू छुड़ाओ, फिर यीशु का प्रेम हमको बांटना। हम बहुत दुखी हो गए और दुखी दशा में हम अपने कमरे में गए।
प्रार्थना किया कि हे प्रभु, सही बात है, मुझे अपने लोगों को पहले ठीक करना चाहिएगा। और मैं घुटने में बैठ करके प्रार्थना करने लगा। और बहुत प्रार्थना करने के बाद एकांत में था तो कोई नहीं, घर में अकेले थे। तब अचानक मुझे दर्शन शुरू हो गए। मैं अपनी आंख बंद किए हुए रोते रोते क्या देखता हूं कि यीशु मसीह क्रूस पर लटके हुए हैं, उनकी दोनों हथेलियां छिदी हुई हैं, उनके सिर से ऐसे खून की धार बह रही है। <clears throat> उसी बीच में उनकी आंखों में आंसू देखता हूं। एक आंसू बहकर के दाढ़ी में चले गए और दूसरा आंसू इधर गाल की चिक में बैठा हुआ है और उसके होंठ बुदबुदा रहे हैं। तब मैं प्रभु जी से कहता हूं, हे प्रभु, आप तो जी उठे प्रभु हैं ना, फिर क्रूस पर लटक कर खून बहाते, आंसू बहाते बुदबुदा क्यों रहे हैं? हमारी बात को बहुत गंभीरता से सुनिएगा। तब मुझे कान में आवाज सुनाई देती है, बेटा, जिस व्यक्ति के लिए तू प्रार्थना कर रहा है कि वो शराब छोड़ दे, गंदे दोस्तों की संगति छोड़ दे, उसने अपने कामों के द्वारा मुझे अभी भी क्रूस में लटका के रखा है। यह हथेली देख, ये सिर के ऊपर से बहता हुआ टपकता हुआ खून देख, मेरी आंखों से टपकते हुए आंसू, मैं उसके लिए दुखी हूं। वो मेरी भक्ति करता है, मेरा सेवक समझा जाता है, मेरे लिए गाता बजाता है, मेरे लिए दान दक्षिणा देता है, परंतु उसके काम मुझे आज भी क्रूस पर ठोक करके रखे हुए हैं। मैं तेरे कहने से क्रूस पर से उतर नहीं जाऊंगा। जिस दिन मैं उसके लिए क्रूस में से उतर जाऊंगा, उस दिन सदा काल के लिए उसका उद्धार रुक जाएगा और दुनिया की कोई ताकत उसको उद्धार नहीं दिला सकती। इसलिए मुझे उसने जिन कामों के द्वारा क्रूस पर चढ़ाया है, उसके काम ही मुझको क्रूस में से उतार सकते हैं। मैं तेरे कहने से ना तो रोना बंद करूंगा और ना ही क्रूस में से उतर कर जीवित दशा का दर्शन तुझे दूंगा। मैं बोला, प्रभु इन्हें क्षमा कर दे, क्षमा कर दे। प्रभु कहते हैं, तेरी बात सुनकर के उसके पाप क्षमा जरूर कर दूंगा, परंतु जिस दिन वो गलती करेगा उस दिन वह फिर मुझे क्रूस पर ठोक देगा।
मैं उसके लिए दुखी हूँ। ये बातें देख करके हमारे आँखों से आँसू बहने लगे और हम बिलक बिलक के सिर पटक पटक के प्रभु के सामने रोते रहे, परंतु ये क्रूस का दर्शन हमारी आँखों के सामने से नहीं गया। That's the reason. मेरे प्रिय बेटे और बेटियों, आपकी कौन सी हरकत यीशु मसीह को क्रूस पर अभी भी लटकाए हुए है, उस पर चिंतन करें। वो आपके लिए रो रहा है। बपतिस्मा हर दिन ले लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जितनी संस्था बदलना है उतनी संस्था बदल लो, जितने सेमिनार जाना है दुनिया भर के सब सेमिनार में चले जाइए, परंतु यदि आपने भरमाने वाली अभिलाषा उतारने का प्रयास नहीं किया तो यीशु आपके लिए क्रूस पर लटका रहेगा और वह आपके लिए रोता रहेगा। अभिषेक ले जाके करिएगा क्या? घर में जाके तो फिर बीबी को पीटिएगा। अभिषेक ले जाके क्या करिएगा? अपने पति के लिए तो फिर हड्डी तोड़िएगा। अभिषेक से हाथ पैर हिला के करिएगा भी क्या? पड़ोसी के लिए तो फिर नुक्ताचीनी करिएगा। आपके जहान से, आपके डीएनए से, आपकी हेरिडिटी से ये आदत कंप्लीटली जब तक नहीं निकल जाएगी तब तक मेरा यीशु तुम्हारे लिए रोते रहेगा। आपको क्या लगता है कि वो तुम्हारे लिए खुश है? Is not happy. Hallelujah, praise the Lord. पाँच मिनट रोक करके थोड़ा सोचें। जिसके पीछे आप सेलिब्रेशन कर रहे हैं वह क्रूस पर लटका हुआ है। आपकी बेलगामी जवान, आपके बिना सोच के विचार, आपकी अभिलाषाएँ, आपका कड़वा दिल, आपके शिकायतपूर्ण डीएनए, नकारात्मक बातों को सोचने के लिए देने वाला मन, यह सब मेरे प्रभु को दुखी कर रहा है। आज हम हाथ रख के भी क्या करें? यदि पवित्र आत्मा हमें अनुमति देंगे तब हम आएँगे, नहीं तो आने का कोई लक्ष्य नहीं। ये रीति होगा, रस्म होगा, नियम होगा, कानून होगा, आपका सेल्फ सेटिस्फैक्शन होगा। अंकल जी ने हमारे लिए प्रार्थना कर लिए, कर दिए, पर डबिया मत निकालना जेब से तू।
अपने माँ बाप का अपमान, पत्नी का अपमान, पति का अपमान बंद मत करना तू। हाथ रखवा के करिएगा भी क्या? झूठा झूठा मत बोल। पचास रुपए की सब्जी में दस मार देता है, चालीस लेके आता है। अपने माँ बाप की जेब से तुम पैसा मार देते हो, तुम पारदर्शी नहीं हो। ये सब बातें देख करके प्रभु का मन दुखता है। मैं तुम्हारे अंदर व्याकुलता का अनुभव करता हूं, जैसे एक व्यक्ति को जेल में डाल दो तो वह बेचैन होता है, ऐसे ही मैं तुम्हारे शरीर के कामों में बेचैन हूं। मुझे जेल जैसा लगता है तुम्हारे अंदर, because you are not right before the sight of God. आप परमेश्वर के सामने पारदर्शी नहीं है। आज सुबह करीबन तीन, तीन बजने के बाद यही कुछ हलचल प्रभु हमको दिखा रहे थे। मैं वरदान भी बता के क्या करूं, आखिर वरदान से ऊपर का ताला नहीं ना खुलेगा। गया जमाना हमने बहुत कर दिया तुम्हारे लिए भविष्यवाणी, इसको ये वरदान दे दे, उसको वरदान दे दे। वरदान देख के भी क्या ले जाइए, आपका तो ऊपर की टिकट ही नहीं हाथ में है। Do not expect anything from the man. परंतु आत्मा का सदुपयोग आप अपने जीवन में किस मामले में कीजिएगा, इसकी समझ हमारे पास होना चाहिएगा। यस, जब तक तुम कांच के समान पारदर्शी ना हो जाओ, मैं तुम्हें कभी स्वीकार नहीं करूंगा। जब तक तुम बिल्कुल साफ बर्तन ना हो जाओ। आपको बाइबल, बाइबल बताती है, यहोवा परमेश्वर के सिंहासन के सामने बिल्लौर के कांच के समान एक समुंदर है, जो इतना ज्यादा पारदर्शी है कि सब कुछ बिल्कुल आर पार दिखाई देता। आपका जीवन भी बिल्लौर के कांच के समान पारदर्शी हो जाए, लोग आपसे आप तुम्हें प्यार करने लगेंगे। आपकी बातों में वजन होगा। आप जिससे जो बोलेंगे उसकी जिंदगी के अंदर रूपांतर दिखाई देगा।